Rajya Sabha के उपसभापति Harivansh Narayan Singh के साथ अभद्रता के आरोप में निलंबित आठ सांसदों ने पूरी रात संसद परिसर में धरना दिया। निलंबित सांसदों ने अपने ऊपर हुई कार्रवाई को अन्यायपूर्ण बताया। जो सांसद धरने पर जमे हुए हैं, उनमें Derek O'Brien, Sanjay Singh, Raju Satav, KK Ragesh, Ripun Bora, Dola Sen, Syed Nazir Hussain और Ilamaran Karim हैं। कांग्रेस सांसद shashi tharoor ने निलंबित सांसदों से रात में मुलाकात की तो उपसभापति Harivansh Narayan Singh सुबह सुबह चाय लेकर पहुंचे और उनसे बातचीत की। इस धरना प्रदर्शन के दौरान निलंबित सांसद सोशल मीडिया पर अपनी बात रख रहे हैं।
हम लोग पूरी रात यहाँ पर धरने पर बैठे रहे देश के करोड़ों किसानों को न्याय दिलाने के लिए, देश के करोड़ों किसानों के खिलाफ जो काला कानून इस parliament के अंदर पास किया गया है उसके खिलाफ। अभी आज सुबह यहाँ पे डेप्यूटी चेयरमैन साहब आए थे, उपसभापति जी आए थे। हमने उनसे भी कहा कि उस दिन नियम कानून को ताक पर रख के किसान विरोधी बिल देश की संसद में पास किया गया, जबकि बीजेपी के पास बहुमत नहीं था। हम लोग वोटिंग मांगते रहे, आपने वोटिंग नहीं कराई। ये बात डेप्यूटी चेयरमैन साहब अभी यहाँ आए थे, उनसे भी कहा गया। व्यक्तिगत ये कोई रिश्ते निभाने का सवाल नहीं है। यहाँ हम बैठे हुए हैं किसानों के लिए और किसानों के साथ धोखा हुआ है।
निलंबित सांसद Raju Satav ने लिखा, संसद में लोकतंत्र की हत्या का प्रयास और मोदी सरकार की किसान विरोधी तानाशाही मानसिकता के विरुद्ध सुबह के पांच बजे के बाद भी संसद भवन परिसर में प्रदर्शन जारी है। हमारा विरोध जारी रहेगा। सांसदों के निलंबन से कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी नाराज हैं। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि किसानों के हित की लड़ाई लड़ रहे आठ सांसदों का निलंबन दुर्भाग्यपूर्ण है और ये सरकार की निरंकुश मानसिकता को दर्शाता है। उन्होंने ये भी कहा कि मौजूदा सरकार लोकतांत्रिक मूल्यों और सिद्धांतों का पालन नहीं करती, लेकिन वो झुकेंगी नहीं, बल्कि इस फांसीवादी सरकार के खिलाफ संसद से लेकर सड़क तक लड़ाई लड़ेंगी। केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन ने भी सांसदों के निलंबन पर केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया है। इस बीच 18 विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को चिट्ठी लिखकर कृषि संबंधी विधेयकों पर दस्तखत न करने की अपील की है। इनमें कांग्रेस, एनसीपी, जनता दल सेक्युलर, आरजेडी और वाम दल शामिल है। इनके अलावा बीजेपी के सबसे पुराने सहयोगी अकाली दल के एक डेलीगेशन ने भी राष्ट्रपति से मुलाकात कर बिल को वापस भेजने की अपील की है। कांग्रेस पार्टी इस मुद्दे पर देशव्यापी जन आंदोलन की तैयारी कर रही है। कांग्रेस का लक्ष्य है कि इस मुद्दे पर ज्यादा से ज्यादा विपक्षी दलों को एकजुट करके देश भर में विरोध प्रदर्शन किया जाए। साथ ही दो करोड़ किसानों और मजदूरों का हस्ताक्षर लेकर राष्ट्रपति को सौंपा जाए। कांग्रेस का आरोप है कि संसद में सरकार किसान विरोधी कानून बना रही है, जिसे देश की आवाम पूरी तरह खारिज करती है। Bureau report, Go News.